सात सितंबर 1977 को जन्मे सचिन पायलट 2022 में 45 साल के हो जाएँगे। इस मौके पर सचिन पायलट के घर जश्न का माहौल है और पूरे प्रदेश से समर्थक उनके यहाँ बधाई देने पहुँच रहे हैं। समर्थकों की इस भारी भीड़ में जहाँ जोश और उत्साह भरा पड़ा है, वहीं सिविल लाइन की सड़कें पायलट के पोस्टर से पटे पड़े हैं। जहाँ सचिन पायलट के समर्थक उनके मुख्यमंत्री बनने की मांग करते हुए नारेबाजी कर रहे हैं, वहीं उनके विरोधियों को लग रहा है कि ये सचिन पायलट का जन्मदिन जश्न के बहाने शक्ति प्रदर्शन है। वहीं इस वीडियो में हम आपको बताएँगे सचिन पायलट के जीवन की पूरी कहानी कि कैसे पायलट ने महज 45 साल की उम्र में इतना सब कुछ हासिल कर लिया। दरअसल सचिन पायलट का जन्म एक राजनीतिक परिवार में 7 सितंबर 1977 को उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में हुआ। उनकी प्रारंभिक शिक्षा नई दिल्ली के एयरफोर्स बाल भारती स्कूल में हुई, जिसके बाद उन्होंने अपने ग्रेजुएशन की डिग्री दिल्ली यूनिवर्सिटी के सेंट स्टीफेंस कॉलेज से हासिल की। ग्रेजुएशन के बाद पायलट ने अमेरिका स्थित पेंसिल्वानिया यूनिवर्सिटी के वॉर्टन स्कूल से एमबीए की डिग्री हासिल की। इसके अलावा सचिन पायलट को उड़ान भरने का भी शौक है और वो एक अच्छे शूटर भी हैं। वहीं आर्मी स्कूल से पढ़ाई लिखाई के बाद पायलट की तमन्ना सेना में जाकर देश सेवा करने की थी, लेकिन किसी कारणवश वो सेना में नहीं जा पाए। हालाँकि उनकी तमन्ना 2012 में पूरी हुई, जब वो खुद केंद्रीय मंत्री थे और प्रादेशिक सेना में नियुक्त होने वाले भारत के पहले केंद्रीय मंत्री बने। वहीं अगर सचिन पायलट के शादीशुदा जीवन की बात करें तो उनके लिए सफर आसान नहीं था। ऐसा इसीलिए क्योंकि सचिन पायलट एक हिंदू हैं और उनकी पत्नी का नाम सारा अब्दुल्ला है, जो कि फारूक अब्दुल्ला की बेटी हैं और उमर अब्दुल्ला की बहन है। बता दें कि एमबीए के दौरान ही सचिन सारा दोस्त बन गए और समय के साथ उनकी दोस्ती गहरी होती चली गई और फिर प्यार में बदल गई। हालाँकि अपने अपने परिवार द्वारा इस रिश्ते की मनाही के बावजूद भी दोनों ने गुपचुप तरीके से शादी कर ली। फिर वक्त गुजरने के साथ साथ अब्दुल्ला परिवार और पायलट परिवार की नाराजगी दूर हो गई और दोनों परिवार इनकी खुशी के लिए कड़वी यादें भुलाते हुए फिर से एक साथ आ गए। पढ़ाई पूरी करने के बाद 2002 में सचिन पायलट ने अपने पिता के जन्मदिन पर 10 फरवरी को कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गए। इस अवसर पर एक बड़े किसान सभा का आयोजन किया गया। 13 मई 2004 को पायलट चौदहवीं लोकसभा के लिए दौसा सीट से चुने गए, जिसमें उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंद्वी को 1.2 लाख मतों से हराया। सिर्फ 26 साल की उम्र में भारतीय सांसद बनने वाले वो सबसे युवा व्यक्ति थे। सांसद बनने के बाद पायलट को केंद्र सरकार की गृह विभाग में स्टैंडिंग कमेटी का सदस्य एवं नागरिक उड्डयन मंत्रालय के सलाहकार समिति का सदस्य बनाया गया।
फिर 2009 में उन्होंने पंद्रहवीं लोकसभा का चुनाव जीता और 2014 तक केंद्र सरकार में राज्य मंत्री का पद संभालते रहे। हालाँकि 2014 में rajasthan कांग्रेस कमेटी का प्रदेश अध्यक्ष होने के बावजूद भी लोकसभा चुनाव में उनको हार मिली। फिर दिसंबर 2018 में rajasthan विधानसभा चुनावों के पश्चात वे rajasthan के पांचवें उप मुख्यमंत्री बने, लेकिन सीएम अशोक गहलोत से मतभेद होने के कारण 14 जुलाई 2020 को उन्हें उप मुख्यमंत्री और rajasthan कांग्रेस अध्यक्ष पद से हटा दिया गया। सचिन पायलट एक अच्छे नेता होने के साथ साथ कई राष्ट्रीय राइफल और पिस्तौल शूटिंग चैंपियनशिप में दिल्ली का प्रतिनिधित्व भी किया है। पायलट एक राजनेता होने के साथ साथ देश के युवाओं के लिए आदर्श और मोटिवेशनल वक्ता भी हैं। उन्होंने भारतीय राजनीति का नया रूप माना जाता है, जो इनके व्यक्तित्व में साफ झलकता भी है। इसके अलावा पायलट को अंतर्राष्ट्रीय समाचार और वर्तमान मामलों, व्यापार और अर्थशास्त्र, रणनीतिक और विदेशी संबंधी मामलों में विशेष रुचि है। पायलट ने 2001 में अपने पिता पर एक पुस्तक भी लिखी थी, जिसका शीर्षक है Rajesh Pilot in spirit forever. वहीं आपको बता दें कि 2018 के rajasthan विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की जीत के बाद सचिन पायलट मुख्यमंत्री पद का प्रबल दावेदार माना जा रहा था, लेकिन अशोक गहलोत ने सचिन पायलट पर वरीयता हासिल की थी। हालाँकि उस समय सचिन पायलट पार्टी से नाराज चल रहे थे, जिसके बाद राहुल गांधी ने उन्हें काफी धैर्यवान बताया था। वहीं अब एक बार फिर rajasthan में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में पायलट के समर्थक पूरे जोश और उत्साह में हैं कि इस बार फिर पायलट का राज्याभिषेक जरूर होगा।